Good morning all of you. मैं रोहित त्रिपाठी मिश्रा सर की क्लास में आज हम बाल्यावस्था एवं उसका विकास यानी कि childhood and Growing up से कुछ क्वेश्चंस को करेंगे, जिसमें हम प्याजे, कोहलबर्ग और वाइगोत्स्की को देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, प्याजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था के दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता है। पहला ऑप्शन है इंद्रियों के प्रयोग द्वारा, दूसरा ऑप्शन है अनुभवों के द्वारा, तीसरा ऑप्शन है अनुकरण के द्वारा और लास्ट ऑप्शन है करके सीखने पर। तो इसका आंसर है ए, इंद्रियों के प्रयोग द्वारा। प्याजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था के दौरान बच्चा सबसे बेहतर इंद्रियों के प्रयोग के द्वारा सीखता है। अनुभव के द्वारा बात करें तो अनुभव के द्वारा मैक्स वर्दीमन ने कहा था और अनुकरण की बात करें तो अनुकरण की क्रिया को प्लेटो ने कहा था और करके सीखने पर जॉन डेवी ने बल दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु के स्थायित्व की अवधारणा प्याजे के विकास के किस चरण में प्राप्त हो जाती है? पहला ऑप्शन है संवेदी गामक में, दूसरा ऑप्शन है अमूर्त संक्रिय अवस्था, थर्ड ऑप्शन है मूर्त संक्रिय अवस्था और लास्ट ऑप्शन है पूर्व संक्रिय अवस्था। इसका आंसर है ए, संवेदी गामक के संदर्भ में, अर्थात सेंसरी मोटर स्टेज। किसी वस्तु की स्थायित्व की अवधारणा प्याजे के विकास में संवेदी गामक के संदर्भ में की जाती है। ये आपका पहला स्टेज है। प्याजे ने चार स्टेज दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्याजे के अनुसार दो से सात वर्ष के बीच एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में है? पहला ऑप्शन है पूर्व संक्रिय अवस्था, दूसरा ऑप्शन है संवेदी गामक अवस्था, थर्ड ऑप्शन है मूर्त संक्रिय अवस्था और लास्ट ऑप्शन है औपचारिक संक्रिय अवस्था। इसका आंसर है ए, पूर्व संक्रिय अवस्था। दो से सात वर्ष के बीच का बच्चा संज्ञानात्मक विकास की पूर्व संक्रिय अवस्था में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्याजे के अनुसार मौजूदा योजनाओं में नई जानकारी को शामिल करने को कहा जाता है। पहला ऑप्शन है अनुकूलन, दूसरा ऑप्शन है आत्मसातकरण, थर्ड ऑप्शन है समावेशन और लास्ट ऑप्शन है स्कीमा। इसका आंसर है बी, आत्मसातकरण। मौजूदा योजनाओं में नई जानकारी को शामिल करना आत्मसातकरण कहलाता है। अनुकूलन का बात होता है यानी कि वो एडजस्टमेंट करता है और समावेशन में मॉडिफिकेशन करता है, यानी कि पुरानी योजनाओं में कुछ नई चीज़ का संशोधन करना यानी मॉडिफिकेशन करना समावेशन कहलाता है। और स्कीमा का अर्थ होता है कि आप कई चीज़ों को अपने स्कीमा में अपने माइंड में रखते हैं, वो स्कीमा के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक संरचनाएं जो चिंतन के निर्माण प्रखंड है, इसके लिए प्याजे ने किस शब्द का प्रयोग किया है? पहला ऑप्शन है जीन, दूसरा ऑप्शन है परिपक्व प्रखंड, थर्ड ऑप्शन है स्कीमा यानी कि अवधारणाएं और लास्ट ऑप्शन है विकास के क्षेत्र। इसका आंसर है थ्री, स्कीमा। मानसिक संरचनाएं जो चिंतन के निर्माण प्रखंड है, इसके लिए प्याजे ने स्कीमा का शब्द प्रयोग किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मौखिक संवाद जो अपने आप से करते हैं उन्हें लेव वाइगोत्स्की क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है अहम केंद्रित वार्ता यानी कि ईगोसेंट्रिक स्पीच, दूसरा ऑप्शन व्यक्तिगत वार्ता यानी कि प्राइवेट स्पीच या निज वाक, थर्ड ऑप्शन है भ्रांत वार्ता यानी कि डिस्टॉर्टेड स्पीच और लास्ट ऑप्शन है समस्यात्मक वार्ता यानी कि प्रॉब्लमेटिक स्पीच। इसका आंसर है बी, व्यक्तिगत वार्ता या प्राइवेट स्पीच। प्राइवेट स्पीच में बच्चा खुद को ही दिशा देता है यानी कि सेल्फ डायरेक्शन करता है। इसकी एज तीन से सात साल होती है। इसे भी लेव वाइगोत्स्की ने तीन भागों में बांटा है, सोशल स्पीच, प्राइवेट स्पीच और साइलेंट स्पीच। सोशल स्पीच दो साल तक रहता है, प्राइवेट स्पीच तीन से सात साल और साइलेंट स्पीच में सात वर्ष तक रहता है। सोशल स्पीच दो साल यानी कि वो सामाजिक में बात करता है, प्राइवेट स्पीच में वो अपने मन से अपने आप को डायरेक्शन देता है और साइलेंट स्पीच सात वर्ष के बाद यानी कि वह बच्चा अंदर ही अंदर किसको भी बात कर सकता है, यानी कि उसको बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इन्होंने तीन फॉर्म्स ऑफ लैंग्वेज दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम। पहला ऑप्शन एक सामाजिक गतिविधि है, दूसरा ऑप्शन एक व्यक्तिगत गतिविधि है, थर्ड ऑप्शन एक निष्क्रिय गतिविधि है और लास्ट ऑप्शन एक अनुबंधित गतिविधि है। इसका आंसर है ए, एक सामाजिक गतिविधि है। वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम एक सामाजिक गतिविधि है, अर्थात एक दूसरे की सहायता करता है समाज में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन पियाजे मुख्य रूप से किसके अध्ययन के लिए जाने जाते हैं? पहला ऑप्शन है संज्ञानात्मक विकास, दूसरा ऑप्शन है नैतिक विकास, थर्ड ऑप्शन है वाइगोत्स्की और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है ए, संज्ञानात्मक विकास। जीन पियाजे मुख्य रूप से संज्ञानात्मक विकास के लिए जाने जाते हैं। संज्ञानात्मक विकास में इन्होंने चार स्टेज दिए हैं। पहला है संवेदिक गतिक अवस्था, दूसरा पूर्व संक्रिय अवस्था, थर्ड मूर्त संक्रिय अवस्था और लास्ट है औपचारिक संक्रिय अवस्था। यानी चार स्टेज में आपका sensory motor stage, pre operational stage, concrete stage और फॉर्मल स्टेज आता है। नैतिक विकास की बात करें तो इसे कोहलबर्ग ने दिया था। इसमें इन्होंने तीन स्टेज और सात लेवल दिए थे। पहला आपका है प्री कन्वेंशनल लेवल यानी कि पूर्व परंपरागत स्तर, दूसरा आपका कन्वेंशनल लेवल यानी कि परंपरागत स्तर और लास्ट आपका है उत्तर परंपरागत स्तर यानी कि पोस्ट कन्वेंशनल लेवल। थर्ड आपका वाइगोत्स्की है जो कि रूस के हैं। उन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत दिया था।
जिसमें इन्होंने तीन चीज़ों को ध्यान दिया, सबसे ज़्यादा सोशल, सोसाइटी और लैंग्वेज। इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप में सोचना शुरू करता है कहा जाता है। पहला ऑप्शन है संवेदिक गतिक अवस्था, दूसरा ऑप्शन है पूर्व संक्रिय अवस्था, थर्ड है मूर्त संक्रिय अवस्था और लास्ट है औपचारिक संक्रिय अवस्था। इसका आंसर है थर्ड, मूर्त संक्रिय अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में तार्किक रूप में सोचना शुरू करता है कहा जाता है। पहला ऑप्शन है संवेदिक गतिक अवस्था, दूसरा ऑप्शन है पूर्व संक्रिय अवस्था, थर्ड है मूर्त संक्रिय अवस्था और लास्ट है औपचारिक संक्रिय अवस्था। इसका आंसर है सी, मूर्त संक्रिय अवस्था। वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु या घटना के बारे में तार्किक रूप में सोचना शुरू करता है, तार्किक जब आ जाता है, सोचना शुरू करता है, तो यह मूर्त संक्रिय अवस्था होगी जो कि सात से ग्यारह वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन पियाजे के अनुसार नवीन जानकारी में संशोधन की प्रक्रिया को कहते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है समावेशन, आत्मसातकरण, अनुकूलन और स्कीमा। इसका आंसर है ए, समावेशन। समावेशन अर्थात एकोमोडेशन यानी कि मॉडिफिकेशन करता है, पुरानी योजनाओं में संशोधन करना ही समावेशन कहलाता है। जीन पियाजे को मिश्रा सर ने थ्योरी पार्ट में बहुत अच्छी तरह पढ़ाया है, जिसे दो पार्ट में किया गया है। आपके चारों स्टेज इसमें कवर होते हैं, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आप इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं और थ्योरी पार्ट पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस अवस्था में बालक वस्तु को पहचान की कोशिश करता है तथा जैविक क्रियाओं को अपनाता है? पहला ऑप्शन है संवेगात्मक गामक अवस्था, दूसरा ऑप्शन है पूर्व संक्रिय अवस्था, थर्ड है मूर्त संक्रिय अवस्था और लास्ट है औपचारिक संक्रिय अवस्था। इसका आंसर है ए, संवेगात्मक गामक अवस्था, जो कि जीरो से टू वर्ष होता है। इस स्टेज में बच्चा इंद्रियों के द्वारा सीखने का प्रयास करते हैं और यह स्टेज संवेगात्मक गामक अवस्था के अंतर्गत आता है, जिसका एज होता है zero to two. Next question, अमूर्त वैज्ञानिक चिंतन के लिए क्षमता का विकास किस अवस्था की एक विशेषता है? पहला ऑप्शन औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, दूसरा है मूर्त संक्रिय अवस्था, थर्ड है संवेदिक ग्रामक अवस्था और लास्ट है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। इसका आंसर है ए, औपचारिक संक्रिय अवस्था। अमूर्त वैज्ञानिक चिंतन की बात करें यानी अमूर्त चिंतन की बात करें तो वो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था के अंतर्गत आता है। अमूर्त का अर्थ होता है जो चीज़ें हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से नहीं है फिर भी बच्चा तार्किक चिंतन कर लेता है, तो वो हमारा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पियाजे के सिद्धांत के अनुसार बच्चा सीखता है। पहला ऑप्शन अनुकूलन की प्रक्रिया द्वारा, दूसरा ऑप्शन समावेशन के द्वारा, थर्ड ऑप्शन आत्मसातकरण और लास्ट ऑप्शन है स्कीमा।
इसका आंसर है ए, अनुकूलन की प्रक्रिया द्वारा। अनुकूलन की प्रक्रिया के अंतर्गत ही एसिमिलेशन और एकोमोडेशन की प्रक्रिया भी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन पियाजे एवं लेव वाइगोत्स्की जैसे संरचनावादी अधिगम को किस रूप में देखते हैं? पहला ऑप्शन है कौशलों का अर्जन, दूसरा ऑप्शन है प्रतिक्रियाओं का अनुबंधन, थर्ड ऑप्शन है निष्क्रिय आवृत्ति प्रक्रिया और लास्ट ऑप्शन है सक्रिय नियोजन से अर्थ निर्माण की प्रक्रिया। इसका आंसर है डी, सक्रिय नियोजन से अर्थ निर्माण की प्रक्रिया। जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की दोनों ही संरचनावादी अधिगम की बात करते हैं। इन्होंने सक्रिय नियोजन से अर्थ निर्माण की प्रक्रिया पर जोर दिया है। अगर बच्चा सक्रिय है तो वह कुछ मीनिंगफुल सेंटेंस या मीनिंगफुल कार्य कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेव वाइगोत्स्की ने किसको सबसे ज़्यादा महत्व दिया है? सबसे पहला ऑप्शन है सोसाइटी यानी कि समाज, दूसरा है आपका लैंग्वेज यानी कि भाषा, थर्ड आपका है कल्चर यानी कि संस्कृति और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। लेव वाइगोत्स्की ने सबसे ज़्यादा महत्व सोसाइटी, लैंग्वेज और कल्चर को दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों को संकेत देना तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? पहला ऑप्शन है प्रबलन, दूसरा ऑप्शन है अनुबंधन, थर्ड ऑप्शन है मॉडलिंग और लास्ट ऑप्शन है पाड़ या ढांचा। इसका आंसर है डी, पाड़ यानी कि ढांचा। बच्चों को संकेत देना और आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना पाड़ या ढांचा कहलाता है। पाड़ या ढांचा का मतलब होता है टेम्परेरी हेल्प। अगर बच्चा कोई चीज़ करने में असमर्थ हो रहा है तो उसे हेल्प देना यानी कि टेम्परेरी हेल्प देना, जैसे मैं आपको दे रही हूँ। अगर आपको कोई हेल्प चाहिए, क्वेश्चन आंसर्स चाहिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की डिमांड आप लोग कर रहे हैं, तो मैं आपकी टेम्परेरी हेल्प कर रही हूँ, तो वो एक पाड़ या ढांचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं? पहला ऑप्शन है अनुवांशिकता, दूसरा ऑप्शन है नैतिक, थर्ड ऑप्शन है शारीरिक और लास्ट ऑप्शन है सामाजिक। तो इसका आंसर है डी, सामाजिक। वाइगोत्स्की का मैंने पहले ही बताया था, सामाजिक सांस्कृतिक अधिगम सिद्धांत है इनका, तो इसका आंसर है डी, सामाजिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाइगोत्स्की के सिद्धांतों में समीपस्थ विकास का क्षेत्र है। पहला ऑप्शन है बच्चों के लिए कार्य बहुत अधिक कठिन होते हैं लेकिन वयस्कों की सहायता से वे उन्हें स्वयं प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन, शिक्षक का हस्तक्षेप सीखने को बाधित करता है। थर्ड ऑप्शन, विकास वृद्धि का समीपस्थ क्षेत्र है। और लास्ट ऑप्शन है सीखना केवल औपचारिक स्थितियों में ही होता है। इसका आंसर है ए, बच्चों के लिए कार्य बहुत अधिक कठिन होते हैं लेकिन वयस्कों की सहायता से वे उन्हें स्वयं प्राप्त कर सकते हैं। समीपस्थ विकास, जिसे इंग्लिश में जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट कहते हैं, इसमें बच्चा एक स्टेज पे खड़ा होता है और उसे हेल्प चाहिए, टेम्परेरी हेल्प यानी कि पार्ट, वो स्कैफोल्डिंग होता है। पर अगर हम बात करें जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट की, तो बच्चा वो कर सकता है, बस हल्की सी उसे सहायता चाहिए होती है जो कि आप वयस्कों से ले सकते हैं, उसे हम जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट कहते हैं। Thank you.